नमस्कार सभी को, आज की क्लास में हम लोग next topic करेंगे Photoshop का, जो की है आपका tool box और उसके option और tool presets प्रिछली क्लास में हम लोग Photoshop का introduction किया था कि आपका Photoshop कैसा होता है, उसका interface क्या होता है, वो खुलता है, layers क्या होती है, new layer में हम लोग कैसे काम करते हैं, नई file कैसे होती है, तो आज हम थोड़ा सा और advance करेंगे, that is toolbox और उसके options और tool presets जब हम अपना Photoshop होते हैं, तो हमारे पास left hand side में एक box जैसे नजर आता है, यह हमारा जिसमें काफी सारे tools होते हैं, तो यह हमारा toolbox है, देखेंगे आप इसमें काफी सारे options है, और यहां पे चोटे से दो triangle बनी है, यह इस triangle से हम लोग इस toolbox को two lines और one line में convert कर सकते हैं, अभी फिल toolbox two lines में convert है, हम चाहते हो, यह triangle पर click करेंगे, तो यह हमारा one liner हो जाएगा, और इसको दोबारा click करने पर, यह हमारा second line में convert हो जाएगा, और हम इसको, यहां से toolbox को, खिला भी सकते हैं, आपको जहां पे भी सहुलियत लगे, अपने according आप इसको, अपनी toolbox को रख सकते हैं, ले वो आपके photoshop interface में left hand side की तरफ ही आता है, now coming for toolbox options, हम यहां पर देख रहे हैं, इतने सारे हमारे पास tools है, हम इसको एक एक करके बात्र की classes के में रखेंगे, पहले in tools, toolbox में यह जो हमारे options है, हम जैसे ही, और यहां पर देखिए, एक ही toolbox के अंतरगत हमारे और भी options कुलते हैं, अगर किसी tool के अंतरगर, छोटा सा आपको triangle दिखेगा, यहां पर, तो यानि इस toolbox के अंदर और भी tools है, जैसे मैंने इस पर click किया, यह हमारे चार tools और खुल गए, मैंने दूसरा tool किया, और इसके triangle पर click किया, तो यह इतने सारे tools और खुल गए, तो यानि triangle के मतलब होता है, कि आपके उस toolbox में और भी tools है, आपके उस tools के अंतरगर, आपके और भी tools है, जैसे हम किसी tool पर click करते हैं, तो यह हमारे जो file menu है, इसके नीचे हमारा, इसके toolbox के options खुल जाते हैं, कैसे, देखे, मैंने भी यह text tool होता है, इस पर click किया, तो text tools से related, आपके जितने options है, यानि आपको कौँसा font यूज करना है, आपको कौँसा text यूज करना है, text की size क्या होगी, उसको alignment क्या होगा, उसके सारे options आपके यहां खुल जाएंगे, similarly, यहां पर मैंने selection tool लिया है, selection tool मैंने जैसे लिया, selection tool के इतने सारे options हमारे पास खुल जाते हैं, हम और दूसरे tools लिएंगे, हमने कोई और tool लिया, तो उस tool से related options है, वो हमारे इस option बार में खुल जाता है, तो यह हमारा tool box के options है, यह हमारा tool box है, और जैसे हम tool box में से कोई tool जूच करते हैं, तो इदर हमारा उस tool से related options खुल जाते हैं, now coming for tool presets, tool presets क्या होता है, आप कोई भी अपना particular tool customize करके उसको save कर सकते हैं, और आप उसको use कर सकते हैं दुबारा, आपको बारबार वो tool को customize करने की या recreate करने की ज़रत नी पड़ीगी, अगर आप उसको save कर लेते हैं, तो tool presets आपका basically वही काम करता है, उसको समझने के लिए हम थोड़ा से पहले brush tool यहां पर हमारा brush tool जैसा बना हुआ है, उसको click करेंगे, और हम brush के प्रिसेट्स होते हैं, यहां पर हमारा brush के प्रिसेट्स है, चाहिए तो आप window में से जाके भी आप अपना brush का यहां पर brush presets लखाया है, उसको खोलेंगे, मैंने यहां पर लिया, यह हमारी brush खुल गया है, इसमें काफी सारे options है, पहले मैंने brush का shape ले लिया, tip shape, मैंने एक tip यूज चूज कर लिया, इसका size मैंने अपने coding कर लिया, इसका चाहो तो मैं flip x, y या x, angle change कर सकती हूँ, मैंने इसको थोड़ा सा 45 degree angle किया, तो यह थोड़ा tilt हो जाएगा, इस तरीके से यह देखिए, यह से आ रहा है, roundness, hardness, spacing कितनी रखनी है, मुझे spacing बढ़ानी है, या कम करनी है, मैं थोड़ा कम कर देती हूँ, बढ़ा देती हूँ, बटलब, और, मैंने इसके साथ एक और box press choose कर लिया, मैंने यह वाला, अपके बार यह वाला choose किया, इसका size भी मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया, spacing ज्यादा रख ली, और scattering जो है, वो मैंने अपने according कर लिया, कितने count में मुझे कर ला है क्या है, यह, मैंने choose कर लिया, अब यहाँ पर मैं, मैंने color भी दे दिया, अब मैं इसको जैसे use करूँगी, कुछ देखने रहा है, कर रहा ऱूज, होचे, और medते हैं को लिए, यह, यह, बोचेक्ट महाथ विला, वो, भी मैंने चलFrân ॉप मैं चल्र की मैं मैंने चन्ट कर रहार, झाल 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 देखिए अब इसमें दोनों ब्रशेज आ रहे हैं हम इसको थोड़ा से जूम करके दिखेंगे तो हमार पास ये दोनों ब्रशेज आ रहे हैं दोल ब्रशेज हो गया अब मैं इसका टूल प्रिसेट्स में कैसे सेव करेंगे यहां पर हमने जो ब्रश टूल यूज किया तो यहां पर एक ब्रश का साइन आ रहा है और इसके पास में एक छोट असा ट्रेंगल है उसमें क्लिक करेंगे यह देखिए हमारे जो हमारे ब्रश के प्रिसेट्स है जूकि अल्रेडी है वहाँ पर क्लिक है वो current tool all नहीं है इसको जैसे click करेंगे तो सिर्फ brush के जाएंगे और इसको हटाएंगे check mark को तो हमारे जितने प्रिसेट से tools के वो सब आ जाएंगे अब आते हैं यहाँ पर new year जैसे एक sign है उसके click करेंगे तो हमारे पास scattered leaves करके आई जाएगा मैं इसको ok कर दूँगी यहाँ पर मैंने include colors भी क्याएं मैं दबारा इसको दिखाते हैं जैसे मैंने इसको click किया तो यहाँ पर देखिए include colors है यानि अगर मैंने इसको yellow color choose किया है इसका तो मैं जब इस tool को use करूँगी तो यह yellow color को भी लेगा ठीक है हम आते आप tool presets कि तरफ यह हमारा tool presets कुला हुआ है हम ज़रा नहीं खुला हुआ थो आप window में जाके यहाँ पर tool presets को open कर सकते है tool presets को open करते हैं हमारे पास यहाँ पर हमने current tool ले रखाया भी तो यानि हमारा current tool जो choose है वो brush tool है तो इसमें यह देखिए यह आ गया brush tool scattered leaves one हम current tool को check mark off करते हैं तो हमने जितने भी presets बना रखे हैं वो सारे आ जाएंगे अभी मैं current tool पर ही करती हूं क्योंकि हम यह brush tool का ही करना है और यहां पर मैं color change कर देती हूं मैं यह तो नई एक file बनाती हूं मैंने एक नई file ली मैंने इसको color दिया अब हम जाते हैं brush tool में brush tool में जैसे हम लोग यह brush tool scatter leaves को click करेंगे यहां से भी हम कर सकते हैं यह दौरत और tool presets में जाके भी और brush का करके भी जैसे इस पर click करेंगे यह दिखिए यहां पर यह yellow color आ गया और जो हमने इसकी properties दी थी जिस जो update साफ से customize किया था इसका size इसकी scattering इसका spacing वह आ गया मैंने although यहां पर अपना फोर्डाउं color change कर दिया लेकिन जैसे इस tool का मैंने preset में से tools किया इसने अपना color वापे से वही रख लिया जो हमने इसको color दिया था प्रिसेट वना दिवक्त तो टूल प्रिसेट बेसिकली आपका यही काम करता है आप अपनी साफ सक्स टूल को customize करके आप उसको save कर सकते हैं और अगें आप उसको use कर सकते हैं तो आज की class में हमने तो टूल बॉक्स उसके option और टूल प्रिसेट कैसे होते हैं और उनको कैसे use किया जाता है यह सीखा आज की class के लिए इतना ही thank you